नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jyotish Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कर्क राशि वालों के जनवरी माह के राशिफल के बारे में कि कैसा रहने वाला है जनवरी 2024 कर्क राशि के जातकों के लिए, क्या अच्छा और क्या बुरा होने वाला है जनवरी के महीने में, और कैसी रहेगी आपके स्वास्थ्य, धन, परिवार, संतान, शिक्षा और करियर की स्थिति आ, साल 2024 जनवरी के महीने में। तो बिना किसी देरी के चले शुरू करते हैं। वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिससे अगर आप करते हैं तो इस महीने आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट प्राप्त हो सकते हैं और जो थोड़े बहुत बुरे प्रभाव भी आपको आने वाले हैं आपके जीवन पर, उनसे भी आपको मुक्ति मिल सकती है। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कर्क राशि वालों के स्वास्थ्य के बारे में कि जनवरी में स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है कर्क राशि के जातकों का। तो इस महीने आपका किसी यात्रा के योग बन रहे हैं और आप इस महीने अपनी हेल्थ को लेकर कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं। आप या तो जिम या फिर योगा क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर किसी बुरी आदत को कंट्रोल करने के लिए आप प्रतिबद्ध हो सकते हैं। तो इस महीने आप अपने ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस रखने वाले हैं और अपने ऊपर बहुत कंट्रोल रखने वाले हैं किसी बुरी आदत को छोड़ने के लिए। इस महीने आप अपने खान पान पर भी नियंत्रण रखेंगे जिससे भी आपकी हेल्थ में सुधार होता दिख रहा है। इस महीने हेल्थ में सुधार के लिए आप जो भी तरीके अपनाएंगे उसके अच्छे रिजल्ट आपको आने वाले महीनों में भी नज़र आएंगे। बात करें अगर आपके धन भाव की, तो 1 से 17 जनवरी तक आपको धन लाभ होता दिख रहा है। आपको माता-पिता से कुछ धन मिल सकता है या फिर आपके भाई बहनों से आपको कोई धन मिल सकता है या कोई बड़ा गिफ्ट मिल सकता है। अगर आपका धन कहीं फंसा हुआ था तो इस अवधि में आपको वो मिल सकता है। 7 जनवरी के बाद आपके धन संबंधी कार्य बहुत ही मुश्किल से बनते हुए देखे जाएंगे। कोई बड़ी सरकारी पेनाल्टी भी आपको लग सकती है। तो इस महीने आप धन तो अच्छा कमाएंगे पर खर्चे भी आपके काफ़ी बड़े होने वाले हैं इस महीने में। बात करें अगर आपके परिवार भाव की, तो इस महीने आपके संबंध परिवारजनों से काफ़ी अच्छे होंगे। परिवार के साथ आप किसी शादी पार्टी में भी जा सकते हैं। साथ ही साथ परिवार का कोई सदस्य आपको कोई बड़ी खुशखबरी दे सकता है। तो परिवार के लिए तो ये महीना काफ़ी अच्छा रहने वाला है और काफ़ी खुशियों भरा माहौल रहेगा आपके परिवार में। बात करें अगर आपकी संतान की, तो संतान को इस माह कोई बड़ी जॉब का ऑफर मिल सकता है या उन्हें प्रमोशन मिलता हुआ दिख रहा है इस महीने। और नौकरी में इस महीने जो है उनको कोई ना कोई अच्छा प्रमोशन मिलने के योग बनते दिख रहे हैं। इस माह आपकी संतान अपने मित्रों के साथ कहीं घूमने भी जा सकती है। संतान का पूरे जनवरी माह में शिक्षा में परफॉर्मेंस अच्छा रहने वाला है, तो संतान के लिए भी महीना काफ़ी अच्छा रहने वाला है कर्क राशि के जातकों के लिए। बाकी बात करें अगर शिक्षा की, तो स्टूडेंट्स के लिए ये महीना घूमने फिरने वाला है।
आपका ध्यान जो है घूमने फिरने पर ज़्यादा रहेगा। आपके वाहन पर आपका खर्चा होता दिख रहा है। करियर में कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको जनवरी माह में मिल सकती है और इस महीने थोड़े बहुत हेल्थ इश्यूज़ भी आपको होते दिख रहे हैं। तो कर्क राशि वालों के लिए ये महीना थोड़ा सा हेल्थ के लिहाज से हो सकता है कि ख़राब रहे, पर काफ़ी घूमने फिरने में आप इस महीने को एंजॉय करने वाले हैं अपने मित्रों के साथ। बाकी बात करें अगर आ, नौकरी की, तो नौकरी भाव में अगर देखा जाए तो एक से छः तारीख तक नौकरी में सब कुछ नॉर्मल रहने वाला है, सभी कुछ नॉर्मल चलेगा। छः तारीख के बाद आपको ऑफिस से कोई अच्छा जो है लाभ मिलता दिख रहा है, किसी ना किसी तरह का इंसेंटिव या कोई धन लाभ आपको हो सकता है। और ऑफिस में इस महीने आपका टारगेट पूरा होगा, जो भी टारगेट आपको मिलेगा वो पूरा होगा, आपकी अच्छी सेल होती दिख रही है। तो नौकरी के लिए महीना काफ़ी अच्छा रहने वाला है आपका, नौकरी में भी आपका प्रदर्शन बहुत अच्छा रहेगा। बात करें अगर दाम्पत्य जीवन की, तो एक से सात जनवरी तक आप अपने पार्टनर के साथ अच्छा समय बिताएंगे। कहीं घूमने का प्लान भी आप बना सकते हैं। जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं वो कहीं घूमने जा सकते हैं। आठ तारीख के बाद आपके पार्टनर के घर में काफ़ी तनाव भरा माहौल रहेगा, जिसकी वजह से आपके पार्टनर जो है वो भी काफ़ी परेशान रहेंगे। तो आपके पार्टनर के लिए आठ तारीख से लेके इकतीस तारीख तक का समय थोड़ा सा टेंशन वाला रहेगा, परेशानियों भरा रहेगा, जिससे आपके पार्टनर को काफ़ी समस्या होगी। जो लोग मैरिड हैं वह इस महीने पार्टनर के साथ कहीं मंदिर आदि जा सकते हैं। इस महीने आप दान धर्म के कार्य ज़्यादा करेंगे और इस महीने आप पार्टनर के साथ कहीं घूमने का भी प्लान कर सकते हैं। तो जो लोग मैरिड हैं उनके लिए भी ये समय काफ़ी अच्छा होने वाला है। और अगर बात करें व्यापार भाव की कि कर्क राशि वालों का जनवरी में व्यापार कैसा रहने वाला है, तो इस महीने अचानक से कोई बड़ी डील या बड़ा ऑर्डर आपको मिल सकता है। आप अपने दुकान या फैक्ट्री में आप कोई पूजा पाठ का कार्यक्रम भी करवा सकते हैं, जिससे भी आपके व्यापार में वृद्धि होने के योग काफ़ी बनते दिख रहे हैं। तो अगर आप ऐसा करवाते हैं, कोई पूजा पाठ वगैरह अगर आप आयोजन करवाते हैं अपने दुकान में या फैक्ट्री में, तो यकीन मानिए उसका आपको फल मिलेगा और आपका व्यापार जो है काफ़ी अच्छा हुआ चलता हुआ देखा जाएगा। बाकी जो ये साल है 2024, ये शनिदेव का साल है, क्योंकि अगर आप इसका योग करेंगे दो, दो और चार आता है जो कि आठ है और आठ शनिदेव का अंक है। तो अगर इस साल में आप शनिदेव के उपाय करेंगे तो आपके जीवन में जो भी समस्याएं आने वाली हैं उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आप हर शनिवार को जो है काली चीज़ों का दान करें, शनिदेव के मंदिर में एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं और शनि चालीसा का पाठ हर शनिवार को करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके लिए ये जनवरी का महीना भी अच्छा रहेगा और पूरा साल भी अच्छा रहेगा, क्योंकि ये साल है शनिदेव का। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।